हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है reduce the following fraction to their simplest term. हमें इसको किसमें करना है? सिंपलेस्ट टर्म में करना है, सिंपलेस्ट फॉर्म में करना। देखो कितना है हमारा 15 अपॉन कितना है 18। हमें देखना है कि 15 न्यूमरेटर में कितना है, 15 है, डिनोमिनेटर 18 है। एक किस टेबल में आता है, 15 और 18 किस टेबल में है? अगर हम देखेंगे ये भी हमारा 3 से डिवाइड होता है और ये भी हमारा 3 से डिवाइड होता है, मीन 3 के टेबल में आता है 15 भी और 18 भी, सेम टेबल में आने चाहिए। जैसे हमारे यहाँ आ रहा 3 के टेबल में 15 भी और 3 के 18 भी। अब देखो 3 के टेबल बोलो 5 15 तक, 3 5 जा 15 और 3 6 जा 18। अब 5 और 6 सेम टेबल से कटता नहीं है, मीन डिवाइड नहीं होता। 5 5 से होता, 1 से होता, 6 1 2 3 और 5 से होता, 6 से होता, तो ये हमारा क्या हो गया, सिंपलेस्ट फॉर्म हो गया। ओके, ऐसे हमारे देखो 60 अपॉन कितना है, 105। जिनके वंश में 0 5 होते हैं वो हमेशा 5 से डिवाइड होते हैं। कितने होते हैं, 5 से, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखो 5 से अगर डिवाइड दोगे तो कितना आ जाएगा, 12, 12 5 जा 60, देखो 60, 5 1 जा 5 1, 5 2 जा 10, 5 तो देखो 5 2 जा 10 और 21 हो जाएगा, क्योंकि ये कट जाएगा 2 5 से और 5 1 जा 5 21। अब देखो 6 12 और ये किससे डिवाइड होगा भाई, 3 से हो रहा। अगर आप देखेंगे 3 से, 3 4 जा 12 और 3 7 जा 21। अब ये सेम नंबर से डिवाइड नहीं होता। ओके, ऐसे में आप देखो 84 है और 68 है। भाई पहले से 2 से कट रहा, 2 4 जा 8, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, 2 4 जा 8, कितना आ रहा 42 और 34। फिर 2 से कटेगा 2 और 1, फिर 2 1 1 यहाँ जा रहा 7, तो कितना 21 अपॉन 17। ये हमारा सेम नंबर से नहीं कटेगा क्योंकि 17 प्राइम नंबर होता है, 1 से और 17 से ही डिवाइड होता है। ओके, अब देखो हमारा कितना है, 55 अपॉन 60 है। बाई 5 से डिवाइड होगा पहले तो दोनों, क्योंकि 5 है यहाँ 0 है, तो 5 11 5 से 55 और यहाँ 12, तो यही हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म हो जाएगा क्योंकि 11 और 12 सेम नंबर से नहीं कटता है। ओके, अब यहाँ देखो 210 अपॉन कितना है, 3, ये 0 से 0 कट जाएगा, कितना आ रहा 21 अपॉन 33। भाई 3 से कटा 3 7 जा 21, 3 1 जा 3, 3 1 जा 3, 7 अपॉन 11 हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म हो गया। ओके।